व्यूअर्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम Project Secretary की जॉब के बारे में डिस्कस करेंगे कि अगर आप Project Secretary बनना चाहते हैं तो आपके पास कौन सी क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए और ये Project Secretary बेसिकली करता क्या है। वैसे तो सेक्रेटरीज जो हैं वो हर शोबे के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, हर डिपार्टमेंट के अंदर होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं Construction पर्सपेक्टिव में पर फोकस रखूँगा ताकि बात को आसानी से समझा जा सके। जब भी कोई Construction का बड़ा प्रोजेक्ट शुरू होता है, फॉर एग्जांपल कोई ब्रिज है, कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, कोई अंडरपास है, तो वहाँ पे जो Contractor होता है, जो सिविल Contractor होता है, उसका जो हाई लेवल का स्टाफ होता है, फॉर एग्जांपल जो Construction मैनेजर है, प्रोजेक्ट मैनेजर है या प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा <laughs> काम का होता है। उन्होंने क्लाइंट को भी हैंडल करना होता है, उनकी भी बातें सुननी होती हैं, उनके साथ भी मीटिंग करनी होती है, Consultant जिसने प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया होता है उनके साथ भी मीटिंग करनी होती है, उनको भी सेटिस्फाई करना पड़ता है और और भी काम उनके साथ करने पड़ते हैं। प्लस जो वहाँ पे स्टाफ काम कर रहा होता है, फॉर एग्जांपल इंजीनियर हैं, प्लानर्स हैं, आर्किटेक्ट हैं, Document Controller हैं, हेड ऑफिस का कोई स्टाफ है, कोई जीएम है, तो उनके साथ भी उनको मीटिंग्स वगैरह करनी पड़ती हैं, ट्रैवल करना पड़ता है, सप्लायर्स आते हैं तो उनके साथ बातें करनी पड़ती हैं, Contractor आते हैं तो उनके साथ बातें करनी पड़ती हैं। जो सिविल Contractor होता है उसके अंडर बहुत ज़्यादा Contractor, सब Contractor काम कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल एमईपी Contractor होते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनर, इंटीरियर डिज़ाइन के जो Contractor हैं वो वहाँ पे काम कर रहे होते हैं, टाइलिंग वाले होते हैं, मार्बल वाले होते हैं, आईटी वाले होते हैं, बस बीस के करीब जो है वो कॉन्ट्रैक्टर्स वहाँ पे काम कर रहे होते हैं। और ये सारी पार्टियों के साथ इंटरेक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर को करना पड़ता है। एक एक बंदे के डेली बेसिस पे बीस बीस पच्चीस पच्चीस प्रॉब्लम जो है वो राइज होते हैं जो कि उन्होंने सॉल्व करने होते हैं। तो अब अगर ये सारे काम प्रोजेक्ट मैनेजर ख़ुद करेगा तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक बंदा है, ज़ाहिर है उसकी कैपेसिटी है, तो वो कहाँ तक एक इतना ज़्यादा काम कर सकेगा। तो इसके सलूशन के लिए फिर ये किया जाता है कि एक Project Secretary को उसके साथ अटैच कर दिया जाता है, तो उसके जो एडमिनिस्ट्रेटिव किस्म के टास्क होते हैं वो Project Secretary करता है। अब Project Secretary जो होता है वो प्रोजेक्ट मैनेजर के जितनी भी मीटिंग के शेड्यूल है, फॉर एग्जांपल क्लाइंट के साथ कब मीटिंग है, Consultant के साथ कब मीटिंग है, फलां Contractor के साथ कब मीटिंग है, हेड ऑफिस के में कब मीटिंग है, कब आपने यहाँ पे जाना है, तो ये सारे शेड्यूल उसका बनाता है और इस शेड्यूल के बारे में उसको बताता भी रहता है ताकि वो कोई चीज़ भूल ना जाए, कोई चीज़ मिस ना हो जाए। इसके अलावा जो कम्युनिकेशन होती है, फॉर एग्जांपल कोई कॉल आती हैं, जितनी भी कॉल आती हैं, बहुत ज़्यादा कॉल डेली बेसिस पे प्रोजेक्ट मैनेजर को आती हैं, तो वो कोशिश करता है कि इंतहाई इंपॉर्टेंट कॉल जो है वो ही अंदर प्रोजेक्ट मैनेजर के पास जाए, बाकी वो ख़ुद हैंडल करे। रिटन कम्युनिकेशन जैसे कि लेटर्स हैं, ड्राफ्ट हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो ख़ुद उसको बनानी पड़ती हैं। मेमोज़ वगैरह, इंटरनल मेमो हैं तो वो भी उसको बनाने पड़ते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर इंस्ट्रक्शन देता है और वो इसकी ड्राफ्टिंग करके फिर उससे साइन लेके ये सारी जो कम्युनिकेशन होती है उसको या ईमेल करवाता है या फैक्सेस के ज़रिए भेजते हैं। तो ये सारे उसी को काम करने पड़ते हैं। प्लस इसके अलावा जो एडमिनिस्ट्रेटिव काम और होते हैं, फॉर एग्जांपल जो स्टाफ काम कर रहा होता है उसकी छुट्टियों का कोई मसला है, उनकी कोई पेमेंट का मसला है, उनकी कोई और इस तरह के फैमिली प्रॉब्लम है, मेडिकल के कोई इशू हैं, तो वो सारे के सारे हैंडल करता है। ड्राइवर जो हैं साइड के वो उसको देखता है और जितने भी लोग हैं वहाँ पे वो सारे के सारे उसी के पास अपनी जो प्रॉब्लम है वो लेके आते हैं और Project Secretary वो उसको लेके फिर प्रोजेक्ट मैनेजर के पास जाता है अगर ज़रूरी हो, नहीं तो वो खुद ही सॉल्व कर लेता है। बहुत ही ये अथॉरिटी की जॉब होती है क्योंकि ये Project Secretary आमतौर पर जो भी बात कहता है वो समझिए यही जाता है कि ये प्रोजेक्ट मैनेजर की बात है, वो उसकी बात नहीं है, तो इसलिए इसकी अथॉरिटी बहुत ज़्यादा होती है। अब अगर आप Project Secretary बनना चाहते हैं तो इसके लिए क्या क्वालिफ़िकेशन ज़रूरी है? मिनिमम आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, मास्टर हो तो बहुत अच्छी बात है। इसमें साइंस पढ़ी हुई है या आर्ट्स पढ़ी हुई है, सब्जेक्ट्स कौन से हैं, नो प्रॉब्लम, आप कोई भी सब्जेक्ट्स हैं आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा स्किल्स कौन सी चाहिए आपके पास? कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, इंग्लिश आपकी बेहतरीन होनी चाहिए, लिसनिंग, स्पीकिंग, राइटिंग बहुत बेहतरीन होनी चाहिए क्योंकि इसके लिए बहुत ज़रूरी है। सेवेंटी परसेंट काम यही होता है Project Secretary का, कम्युनिकेशन का। उसके अलावा अगर आपने शॉर्ट हैंड सीखी हुई है तो वो बहुत हेल्पफुल होती है, तो शॉर्ट हैंड अगर आती है तो वो भी बहुत ज़रूरी है। कंप्यूटर स्किल्स की बात करें तो नंबर वन पे जो Project Secretary की कंप्यूटर स्किल है वो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उसको आना चाहिए। दूसरे नंबर पे है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है। ईमेल्स की बात करें तो उसको माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के बारे में बहुत ज़्यादा पता होना चाहिए क्योंकि ना सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के ज़रिए आप ईमेल्स कर सकते हैं बल्कि वहाँ पे स्केड्यूल बना सकते हैं, ईमेल को इम्पोर्टेंट दे सकते हैं, फ्लैगिंग कर सकते हैं और इस तरह के बहुत सारे काम हैं जो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के अंदर कर सकते हैं। और भी स्किल्स हैं वो भी अगर आप सीखते सकते हैं तो सीखेंगे। मैं वीडियो लंबी हो जाएगी अगर और ज़्यादा इसके बारे में बात करूँगा तो। सैलरी की बात करें, यूएई की मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे सैलरी इसकी चार हज़ार दिरहम से लेकर तकरीबन दस ग्यारह हज़ार दिरहम तक होती है जो मिडिल लेवल के लोग हैं, और जो सीनियर लोग होते हैं उनकी thirty thousand thirty five thousand तक भी इसकी सैलरी होती है। इसके बारे में मज़ीद अगर आपको कुछ डिटेल चाहिए, आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करें, मैं इंशाल्लाह आपको रिप्लाई करूँगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।